नमस्कार, आप देख रहे हैं Desh Rojana. मैं हूं बेनजीर हाशमी। खबरों में शुरुआत करेंगे पहले दिन भर की कुछ ताज़ा सुर्खियों के साथ, फिर बात करेंगे हरियाणा की बड़ी और खास खबरों की। छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर में इंडिगो की फ्लाइट को आज इमरजेंसी लैंडिंग कराया गया। नागपुर से कोलकाता जा रही फ्लाइट में यात्रा कर रहे युवक ने क्रू मेंबर्स को बुलाकर बम होने की बात कही। दिल्ली आप विधायक अमानतुल्लाह खान को बड़ी राहत, कोर्ट ने दिया जेल से रिहा होने का आदेश। महाराष्ट्र और गुजरात में ईडी की बड़ी कार्रवाई, फर्जी केवाईसी मामले में 23 ठिकानों पर छापेमारी। मामला फर्जी दस्तावेजों और फेक केवाईसी के जरिए बड़ी तादाद में बैंक अकाउंट्स खोलने के हैं। महाराष्ट्र चुनाव में ओवैसी और डिप्टी सीएम फडणवीस के बीच जुबानी जंग जारी। हैदराबाद के सांसद AIMIM chief Asaduddin Owaisi ने सोलापुर में चुनाव प्रचार के दौरान 15 मिनट वाले बयान का किया जिक्र। बात करें सोने चांदी के भाव की तो सोना 74,000 रुपए के नीचे आया। बीते 15 दिनों में ये 5,737 रुपये सस्ता हुआ था। चांदी 87,558 रुपये प्रति किलो बिक रही। आज शेयर बाजार के सेंसेक्स में 170 अंक से ज्यादा की गिरावट रही, तो वहीं निफ्टी भी 40 अंक गिरा। FMCG sector में सबसे ज्यादा बिकवा। तो ये थी दिन भर की कुछ ताज़ा सुर्खियां। अब बात करते हैं हरियाणा की बड़ी और खास खबरों की। हरियाणा विधानसभा का शीतकालीन सत्र विपक्ष के नेता के बिना ही संचालित हुआ। दरअसल कांग्रेस अभी तक अपने विधायक दल के नेता का चयन नहीं कर पाई है। आपको बता दें कि कांग्रेस विधायक दल का नेता ही विधानसभा में विपक्ष का नेता होगा। वहीं पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने हालांकि सदन में विपक्ष के नेता की कमी महसूस नहीं होने दी। साथ में आपको ये भी बता दें कि हुड्डा न केवल पूरे समय विपक्ष के नेता की भूमिका में रहे, बल्कि थानेसर के विधायक एवं पूर्व स्पीकर अशोक अरोड़ा और झज्जर की विधायक एवं पूर्व मंत्री गीता भुक्कल भी पूरे फॉर्म में दिखाई दी। बता दें चलें कि पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने कांग्रेस विधायक दल के नेता के चयन में देरी को सामान्य बात बताया। वहीं उन्होंने कर्नाटक का उदाहरण देते हुए कहा कि कई राज्यों में विधानसभा की कार्रवाई विपक्ष के नेता के बिना ही चली है। कांग्रेस ने प्रस्ताव पारित कर विधायक दल के नेता के चयन का अधिकार हाईकमान को दिया हुआ है। पानीपत में एक नशेड़ी ट्रक ड्राइवर के आतंक ने 5 लोगों की जान ले ली और एक व्यक्ति को गंभीर रूप से घायल कर दिया। दरअसल आपको बता दें कि ट्रक ड्राइवर ने दिल्ली की ओर से चंडीगढ़ की तरफ गलत साइड पर आते हुए फ्लाईओवर पर कई घटनाएं की, जिससे इलाके में दहशत का माहौल बना हुआ है। आपको बता दें कि लघु सचिवालय के सामने फ्लाईओवर की ग्रिल तोड़कर ट्रक ने एक कार को भी टक्कर मारी।
जिसके चलते फ्लाईओवर पर लंबा जाम लग गया। वहीं स्थानीय लोगों ने ड्राइवर को काबू कर पुलिस के हवाले कर दिया है। बताते चले कि हादसे की सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची और शवों को कब्जे में लिया। फिलहाल पुलिस मामले की जांच कर रही है और मृतकों को और घायलों की पहचान का प्रयास भी जारी है। रोहतक में भाजपा प्रदेश अध्यक्ष मोहनलाल बडोली ने कहा कि पार्टी में रहकर पार्टी के खिलाफ काम करने वालों की भी रिपोर्ट मिली है। दरअसल बडोली आज भाजपा प्रदेश कार्यालय में भाजपा सदस्यता अभियान के तहत जिला स्तरीय बैठक के बाद प्रेस वार्ता में सवालों के जवाब दे रहे थे। साथ में विधानसभा चुनाव में भाजपा में रहकर भाजपा के खिलाफ काम करने वाले नेताओं को लेकर पूछे गए सवाल पर पार्टी प्रदेश अध्यक्ष ने कहा कि पार्टी प्रत्याशी पार्टी संगठन के अलावा सामाजिक संगठनों से भी ऐसे नेताओं की विधानसभा वाइज रिपोर्ट मिली है। सभी रिपोर्ट्स का अध्ययन करने के बाद ऐसे नेताओं की लिस्ट तैयार हो गई है। पार्टी छोड़ने व पार्टी के खिलाफ काम करने वालों के बारे में केंद्रीय नेतृत्व समय आने पर निर्णय भी लेगा। साथ ही उन्होंने कहा कि पार्टी का सदस्यता अभियान चल रहा है। पार्टी ने 10 लाख की सदस्यता का आंकड़ा पार कर लिया है। 50 लाख सदस्य बनाए जाने हैं। साधारण सदस्य बनाने के बाद सक्रिय सदस्य बनाए जाएंगे। इसके बाद ही बूथ कमेटी, मंडल कमेटी, जिला कार्यकारिणी, प्रदेश कार्यकारिणी का चुनाव होगा और इसके बाद ही राष्ट्रीय अध्यक्ष चुना जाएगा। जब तक पार्टी के संगठन की प्रक्रिया चलती रहेगी तब तक किसी बाहरी नेता का कार्यकर्ता और पार्टी में छोड़ के जाने वालों को वापस पटका पहनाकर पार्टी में नहीं लिया जाएगा। हिसार के नारनौंद में आज घने कोहरे के कारण बड़ा सड़क हादसा हो गया। दरअसल बता दें, माजरा प्याऊ ITI के पास जींद हांसी रोड पर haryana रोडवेज की बस और धान की बोरियों से भरे ट्रक की आमने सामने की टक्कर हो गई। इस दुर्घटना में बस में सवार करीब 20 से 25 लोग घायल हो गए, जिसमें से कई को गंभीर चोटें भी आई हैं। वहीं हादसे की सूचना मिलते ही नारनौंद थाना पुलिस मौके पर पहुंची। एम्बुलेंस से घायलों को नारनौंद के नागरिक अस्पताल में ले जाया गया, जहां प्राथमिक उपचार के बाद कुछ घायलों को हांसी और हिसार के बड़े अस्पतालों में रेफर किया गया है। बता दें कि गंभीर रूप से घायल बस और ट्रक चालक का भी अस्पताल में इलाज चल रहा है। नारनौंद थाना प्रभारी इंस्पेक्टर चंद्रभान ने बताया कि हादसा घने कोहरे की वजह से हुआ है, जिससे सड़क पर देखने में बहुत परेशानी आ रही थी। पुलिस ने बताया कि मामले की जांच की जा रही है और कोहरे के कारण ही गंभीर दुर्घटना हुई है। तो ये थी दिन भर की कुछ ताज़ा सुर्खियों के साथ haryana की खास खबरें। कल फिर होगी मुलाकात ऐसी ही खास खबरों के साथ। तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Desh Rojana. नमस्कार।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।